आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है और इसका टेक्सचर भी। ये बहुत ही फटाफट बनकर तैयार हो जाती है। इसे हमने कुकर में बनाया है। पूरी के साथ खाने में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। हेलो दोस्तों तो स्वागत है आपका आज Renus kitchen में। तो आज हम बनाने वाले हैं आलू गोभी की सब्ज़ी। तो चलिए फिर देर ना करते हुए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम गोभी के मीडियम साइज़ के टुकड़े कर दिए हैं और इसी के साथ एक छोटा आलू लिया है, इसका छिलका निकाल कर इसके भी मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर दिए हैं। और उसी के साथ कुछ मसाले लिए हैं। एक बड़े साइज़ के प्याज को चॉपर में बारीक चॉप कर लिया है और यहाँ पर आधे टमाटो के छोटे टुकड़े कर लिए हैं। लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी, जीरा, राई नमक और 10 से 12 लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक के टुकड़े को ओखली में बारीक कूट लिया है। तो आप गैस पर एक कुकर गरम करने के लिए रख दे, उसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे और तेल को गरम होने देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाने पर हम उसमें डालेंगे एक चम्मच राई और एक चम्मच जीरा। राई जीरा को भी हम लोग अच्छे से तड़क जाने देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक की पेस्ट। इसे भी हम लोग आधे मिनट तक लगभग भून लेंगे। लहसुन अदरक को भून लेने के बाद इसमें चॉप किया हुआ प्याज डाल देंगे और इसे भी मीडियम फ्लेम पर सात से आठ मिनट तक भून लेना है। तो लगभग सात से आठ मिनट हो गए हैं और प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें बारीक कट किया हुआ टोमेटो डाल देंगे। आपको ध्यान रखना है कि टोमेटो हमें आधा ही लेना है, नहीं तो सब्ज़ी जो है वो ज़्यादा खट्टी लगेगी। और अब इसे भी हमें एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेना है। टोमेटो और प्याज को भून लेने के बाद अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब हमें चम्मच से चलाते हुए लगातार इसे एक से दो मिनट तक भून लेना है, क्योंकि इस सब्ज़ी का सारा प्रोसेस जो है वो जितना ज़्यादा मसाला अच्छे से भुनेंगे उतना ही इसका टेस्ट अच्छा आएगा। आपको ध्यान रखना है, आप इसे चम्मच से चलाते हुए भुने, नहीं तो सारे मसाले जो है वो जल जाएँगे। तो मसाले अच्छे से भून लेने के बाद इसमें कट करके रखी हुई गोभी डाल देंगे। गोभी डालने से पहले उसे अच्छे से दो पानी से धो ले। और इसी के साथ कट करके रखा हुआ आलू भी डाल देंगे। अब गोभी आलू को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर दे। और अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास पानी। और अब इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे। पानी और नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर दे। और सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला पाउडर हमें लास्ट में ही डालना है। और अब कुकर का ढक्कन लगा दे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसकी सिर्फ़ दो सीटी होने दे।
कुकर की दो सीटी हो गई है और कुकर हल्का सा ठंडा भी हो गया है। तो अब हम चेक कर लेते हैं सब्ज़ी को। तो आप देख सकते हैं इसकी तरी कितने अच्छे से आई है। आप चाहे तो एक गोभी का या फिर आलू का टुकड़ा लेकर चेक कर सकते हैं सब्ज़ी अच्छे से पक गई है या नहीं। तो आप इस तरह से इसे प्रेस करके देख लें। आप देख सकते हैं ये सब्ज़ी कितने अच्छे से पक गई है। और अब आप इस पर हरा धनिया डालकर आप इसे रोटी या फिर पूरी के साथ सर्व करें। तो रेडी है हमारी सब्ज़ी। तो आज की अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.